कृषि बिल को लेकर पंजाब, हरियाणा और यूपी के किसान दिल्ली बॉर्डर पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वहीं उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में जैविक की खेती करने वाले उन्नतशील किसान कृषि कानूनों का समर्थन कर रहे हैं। जैविक खेती करने वाले भरत भूषण त्यागी 2019 में सरकार द्वारा पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किए गए थे, जबकि उन्होंने जैविक खेती पर पीएचडी भी की है। जहां अलग अलग राज्यों के किसान और किसान संगठन कृषि कानूनों के खिलाफ पिछले 15 दिन से दिल्ली में डटे हुए हैं, तो वहीं 2019 में सरकार द्वारा पद्मश्री अवार्ड से नवाजे जाने वाले भरत भूषण त्यागी ने कृषि कानूनों का समर्थन किया है। बुलंदशहर के स्याना क्षेत्र के गांव बददा हमीदपुर में रहकर जैविक की खेती करने वाले भरत भूषण त्यागी अपने फार्म पर जैविक खेती करते हैं, जिसमें वो धनिया, हल्दी, गेहूं, गन्ना, संपूर्ण घास, हींग, कृष्णा फल, स्टीविया, सहजन, कालमेघ, सतावर, नींबू, चार तरह की तुलसी जैसी कई अन्य फसल की पैदावार करते हैं। इसके साथ ही भरत अपने यहाँ पर आम फसल से हटकर ऐसी जड़ी बूटी वाली तरह तरह की खेती उगाते हैं, जिनकी दवाइयाँ बनती है। जहाँ इन फसलों से सामान्य फसल से अधिक मुनाफा होता है, तो वहीं लोगों को रोजगार भी मिलता है। भारत भूषण का दावा कि मोदी सरकार के कृषि कानून बिल्कुल ठीक है और भरत उनका समर्थन करते हैं। भरत किसानों से अपील करते हुए कहते हैं कि जो किसान धरने प्रदर्शन पर दिल्ली बॉर्डर पर बैठे हुए हैं, वो बातचीत से भी उसका हल निकाल सकते हैं।
मेरा नाम भारत भूषण त्यागी है और मैं पद्मश्री और भी हूँ और डॉक्टर भी हूँ। देखिए, इस खेती का नाम है जैविक खेती और इस जैविक खेती में पूरी पूरी बात जो है वो प्रकृति की व्यवस्था को ही समझना है। इसमें किसी भी प्रकार की लागत खेती में प्रयोग नहीं होती। छोटी मोटी ज़रूरत है, जैसे समय पर जुताई करना, पानी कम से कम देना ताकि ज़मीन के अंदर नमी बनी रहे, और सही मात्रा में और सही बीजों का इस्तेमाल करना, सही दूरी को समझना, सही समय को समझना और उसी प्रकार से एक खेत में एक से ज़्यादा फसलों को लगाए जाना। इसको इस प्रकार से देखा गया कि इसमें हम नाना प्रकार की फसलों को लगाते हैं और उसमें अनाज, दाल, तेल, फल, सब्जी, मसाले, जड़ी बूटी और पशुओं के लिए चारा आदि सभी चीज़ें होती हैं। हाँ, देखिए, इस खेती में एक खास बात रही कि इसके द्वारा जो गुणात्मक उत्पादन हुआ और हमारी आमदनी भी बढ़ी और उत्पादन भी बढ़ा, जो देश के लिए एक संकट था। तो जब उत्पादन भी बढ़ जाए और आमदनी भी बढ़ जाए तो किसानों के लिए उपयोगी बात है। तो इसी बात को समझते हुए हमको भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री पुरस्कार दिया गया 2019 में। उससे पहले ऑर्गेनिक वर्ल्ड कांग्रेस के द्वारा धरती पुत्र का अवार्ड दिया गया और उससे पहले आदरणीय मोदी जी द्वारा जब मुख्यमंत्री थे गुजरात सरकार में, तो उन्होंने प्रगतिशील किसान का पुरस्कार दिया। और इसी सिलसिले में 2019 में ही पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा हमको डॉक्टर ऑफ साइंस की मानद उपाधि और उसके साथ साथ फार्मर प्रोफेसर की भी डिग्री प्रदान की।
इससे क्या हुआ कि इससे जिम्मेदारी और बढ़ती गई और हम लोग अपनी वचनबद्धता के साथ किसानों के साथ जुट गए। इस आधार पर हम प्रति माह किसानों को 200, 300, 400 से लेकर 1000 तक किसान, लॉकडाउन से पहले तो स्थिति हज़ारों की रही और अभी भी 200-300 किसान हमारे परिवार में आते हैं। हम उन किसानों को जड़ी बूटियों की खेती, दाल की खेती, गन्ने की खेती, अनाज की खेती, अनाज में भी ऐसे अनाज जो मोटे अनाज हैं आजकल, जैसे चिया सीड है, किनवा है, और जिनसे अच्छी पैदावार कमाई जा सकती है, अलसी है, अलसी की आजकल वो लिनसीड के नाम से अल्फा ऑयल के रूप में काफ़ी उसकी खपत बढ़ गई है। तो उन सब चीज़ों को चुन चुन कर किसानों के लिए उपयोग में लाने का और प्रयोग में लाने का कार्य कर रहे हैं ताकि किसान उसको देखें, समझें और अपनी आमदनी बढ़ाएं। देखिए, कृषि बिलों में जो संशोधन है वो खेती की दुर्गति को ही ठीक करने के लिए हुआ और kisan andolan में जो किसान बैठे हैं वो भी बिना पीड़ा के नहीं बैठे, क्योंकि जो खेती वो कर रहे हैं उस खेती में गेहूं और धान की खेती और उसका भी सीधा सीधा बाज़ार में खरीद और एमएसपी से नीचे पूरी लूट के कारण किसान पीड़ा में है। सरकार ने बदलाव भी इसीलिए किए थे कि मंडी भी बनी रहे, एमएसपी भी बना रहे और उसके समानांतर कोई विकल्प ऐसा दिया जाए जिसमें किसान सहकारिता के आधार पर उत्पादन को भी समझें, उत्पादन के साथ साथ प्रोसेसिंग को भी समझें और बाज़ार तक का रास्ता खुले। इसके बीच में कॉरपोरेट को भी इसमें जगह देने की कोशिश की गई है। लेकिन मैं तो किसान भाइयों से निवेदन करूंगा कि जितनी ऊर्जा हमारी आंदोलन में लग रही है उससे ज़्यादा ज़रूरत है कि हम सरकार के साथ बैठकर चिंतनशील लोगों को साथ साथ बैठाएं और पॉलिसी और न्याय के मुद्दे पर गहरी चर्चा करें ताकि आने वाले भविष्य के लिए हम कृषि नीतियों को किस ढंग से आकार दें। दूसरी बात ये भी करें कि हम उसी ताकत को ग्रामीण स्तर पर भी झोंक दें और सहकारिता के आधार पर अपना ही तंत्र खड़ा करें। चूँकि भारत सरकार ने फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी एक्ट को इसीलिए किसानों के लिए खोला है ताकि किसान भी समानांतर कंपनियों के रूप में खड़े हो सकें। अब लोगों को सवाल उठता है कि छोटी कंपनियां कैसे खड़ी होंगी, इसलिए मेरा निवेदन यह है, मैं भी एक किसान हूं और बहुत बड़ा किसान नहीं हूं, 6-7 एकड़ ज़मीन मेरे पास है और उससे जो मैं काम करता हूं वो बहुत ही सम्मानजनक काम है, जिनके आधार पर ही पूरे देश में एक पहचान भी है। लेकिन मेरा निवेदन ये है कि हर किसान इस काम को कर सकता है, अकेला नहीं कर सकता तो मिलकर कर सकता है। अब खेती में बदलाव के लिए हमको बिलों में बदलाव के लिए जिद करने से ज़्यादा अपनी मानसिकता में ही परिवर्तन करने की ज़रूरत है ताकि हम कृषि का भी व्यवसायीकरण कर सकें। क्योंकि हम तो अब तक केवल उत्पादक बनकर जी रहे हैं, तो व्यवसायी क्यों ना बने, ये एक मुद्दा। मेरी राय में बिल बिल्कुल ठीक है, उसमें संरक्षण के और न्याय के कुछ मुद्दे हो सकते हैं कि जो आने वाले समय में किसानों के लिए कोई तकलीफ दें, तो उस पर भी बराबर विचार चल रहा है, बार बार विचार चल रहा है। वो सब वही मुद्दे हैं कि यदि एमएसपी है तो एमएसपी को संरक्षण कैसे प्राप्त हो, यदि मंडियां बनी रहेंगी तो उनके समानांतर मंडियों में संघर्ष ना हो जाए, और यदि हम आवश्यक वस्तु अधिनियम एक्ट को देखते हैं तो उसमें कोई भी जो भंडारण है वो कहीं ना कहीं जमाखोरी में ना चला जाए, किसी उपभोक्ता का या उत्पादक का शोषण ना हो जाए, ये सारी अव्यवस्थाएं ना हो जाएं, इसके लिए बार बार बिल में परिवर्तन होते भी रहे हैं और बिल में संशोधन की तो आवश्यकता है, लेकिन बिलों को वापस कर लिया जाए और ये जो इस तरीके का विरोध और जिद चल रही है ये ठीक नहीं है।
भरत बताते हैं कि वो अपनी खेती से 2 गुना कमाते हैं और बिचौलिया को अपने पास तक नहीं आने देते। हालांकि इस दौरान भरत ने सरकार को कानूनों की खामियों में संशोधन करने की सलाह भी दी। बुलंदशहर से time24news के लिए इकबाल सैफी की रिपोर्ट।
चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।